तो जय हिंद ईवी लवर्स, क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। फ़िलहाल मैंने एक वीडियो डाला था ओला के Screen Protector का, और वो Screen Protector इसकी आने वाले टच स्क्रीन में लगाया गया था, जिसकी Dimensions थोड़ी शॉर्ट थी। लेकिन अब मेरे पास दो नए स्क्रीन गार्ड आ चुके हैं और मैं आपको रिव्यू में बताने वाला हूं। एक तो भेजा है क्लियर गार्ड वालों ने, जो कि हर एक ईवी का मैन्युफैक्चर करते हैं Screen Protector, चाहे वो M G Z S E V हो, चाहे नेक्सॉन ईवी हो, इसके साथ साथ चाहे वो एथर एनर्जी का स्कूटर हो, चाहे वो Ola electric scooter हो, और इसके साथ साथ आने वाले जितनी भी व्हीकल्स होंगे ये सारे स्क्रीन प्रोटेक्टर्स बनाते हैं और वो हाई क्वालिटी हाई ग्रेड के हैं। इनकी वेबसाइट का लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप चाहें तो उनकी वेबसाइट पर जाके कोई भी Screen Protector जो अपने ईवीज़ के लिए आप चाहते हैं वो ख़रीद सकते हैं। और मैं इस वीडियो में आपको अनबॉक्स करके बताने वाला हूं कि क्या-क्या स्क्रीन गार्ड की इसकी खूबियां हैं और क्या-क्या आपको बॉक्स में मिलता है। माइक्रोफाइबर क्लॉथ से ही आप स्क्रीन को साफ़ कर सकते हैं और फिर से स्क्रीन गार्ड नया का जैसा आपको स्क्रीन की प्रोटेक्शन देने लगेगा। माइक्रोफाइबर क्लॉथ से जब इसको क्लीन करेंगे तो कोई भी डस्ट इस पर नहीं रह जाएगी, कोई भी केमिकल का आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। जो आप स्क्रीन गार्ड पर लगाएँ उसके बाद में उसको क्लीन करें, जैसे कि आप कॉलिन वगैरह का यूज़ करते हैं। इसके साथ साथ लेज़र कट है, प्रिसाइज इसकी बिल्कुल Dimensions हैं। चलिए दोस्तों इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्लियर गार्ड वालों ने क्या भेजा हुआ है, और इसके साथ ही हम आगे देखेंगे कि इसको अप्लाई कैसे करना है। देखिए ये नाइन एच प्रोडक्शन के साथ आता है, डेलिकेट टच है इसका, हैमर प्रूफ है, ओलियोफोबिक कोटिंग है, वाटर प्रूफ है, स्क्रैच रेजिस्टेंस है, शॉक प्रूफ है, और इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए। तो best in class protection offer करता है ये आपको। और इन्होंने मुझे कई स्क्रीन गार्ड भेजे हैं, जिसमें से मैं आपको ola S1, जो कि ये वाला स्क्रीन गार्ड है, इसको आपको दिखाने वाला हूँ कि इसका कैसी मैन्युफैक्चरिंग है। आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करके सीधे आप जा सकते हैं उस लिंक पे, जहां आपको सारे इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे। साथ ही इसकी वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहां जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। ये दूसरा स्क्रीन गार्ड जो है टाटा की नेक्सॉन ईवी के लिए है, ये मैं आपको फर्दर अभी दिखाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल प्रोटेक्टर एथर 450x के लिए है, जो कि उन्होंने मुझे भेजा है। और ये तीसरा Screen Protector जो है वो M G Z S E V के लिए है। तो आप देख सकते हैं इन्होंने मुझे काफ़ी स्क्रीन प्रोटेक्टर्स भेज रखे हैं और सारे के सारे Screen Protector EVs के लिए ही हैं, डिफरेंट मॉडल्स, कुछ कार्स के लिए हैं, कुछ इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के लिए हैं। तो फिलहाल मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ ओला के स्क्रीन गार्ड के बारे में बताने वाला हूं और बाकी बचे हुए स्क्रीन प्रोटेक्टर्स के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। स्क्रीन गार्ड को उठाते हैं और इसमें देखते हैं क्या स्क्रीन गार्ड इन्होंने भेजे हुए हैं हमें। इसको बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या मिलता है हमें पैकेज में। और ये स्क्रीन गार्ड इन्होंने मुझे भेजे हुए हैं, तो इसमें स्क्रीन गार्ड ये आपको दिखाई दे रहा होगा। इसके साथ आपको एक पैकेट और भी दिखाई दे रहा होगा जिसमें एक वेट वाइप है और एक ड्राई वाइप है। आप वेट वाइप से स्कूटर की स्क्रीन को साफ़ करेंगे, उसके बाद में ड्राई वाइप से उसको क्लीन कर देंगे और माइक्रोफाइबर क्लॉथ हो तो उसको भी यूज़ करके पहले क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद आप वेट वाइप से उसको क्लीन कीजिए, फिर ड्राई वाइप से उसको क्लीन कीजिए और जब आपको लगे कि कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी डस्ट पार्टिकल उसके ऊपर नहीं रह गया है, तब आप ओला के स्क्रीन गार्ड को अप्लाई करेंगे। और इसके लिए आपको स्क्वीजी भी दिया गया है जो कि कार्डबोर्ड के फॉर्म में है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैंने अपना पुराना स्क्रीन गार्ड रिमूव कर दिया है और इसके साथ जो फिल्म लग के आती थी उसको भी रिमूव कर दिया है। तो स्क्रीन बिल्कुल नेकेड हो गई है और इसको हम साफ़ करने वाले हैं अगले स्टेप में। तो दोस्तों, सबसे पहले आप वेट वाइप का पैकेट फाड़िए, उसके अंदर एक क्लोथ निकलेगा छोटा सा जो कि गीला होगा, उसको आप स्क्रीन को यूज़ करेंगे साफ़ करने के लिए और स्क्रीन को साफ़ करिए। इसकी मदद से कोई भी अगर आपको उसमें दाग धब्बा दिख रहा है तो आप उससे उसको पहले पहले अच्छी तरीके से रिमूव कर दीजिए। तो दोस्तों, अब आप वेट वाले पैकेट को छोड़ दीजिए और ड्राई वाले पैकेट को फाड़िए, जिसके बाद आपको एक सूखा कपड़ा मिलेगा। स्क्रीन को इससे बिल्कुल साफ़ कर लीजिए। कोई भी डस्ट पार्टिकल अगर आपको दिखता है तो उससे आप साफ़ करिए। आप एक रोशनी का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने स्मार्टफोन की जो पीछे की लाइट होती है उसको ऑन करेंगे और स्क्रीन पर लगा के देखिए, अगर कोई भी आपको छोटा मोटा भी डस्ट पार्टिकल दिखता है तो उसको भी आप साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद आप अपने माइक्रोफाइबर क्लॉथ को जो बिल्कुल साफ़ होना चाहिए उससे भी स्क्रीन को साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद आपने क्लियर गार्ड का जो स्क्रीन गार्ड ख़रीदा है उसका जो रेड कलर का फिल्म है जिस पर रेड स्टिकर चिपका हुआ है उसको आप हटा दीजिए और स्टिकर को हटाने के बाद उसको थोड़ा सा टेढ़ा करिए और स्क्रीन के सेंटर पर रख दीजिए। आप थोड़ा अलाइनमेंट खुद ही करना पड़ेगा आपको, क्योंकि अलाइनमेंट के मामले में आपको कोई नहीं हेल्प कर सकता, ये आपकी ही परसेप्शन है। फिलहाल आप आराम से सेंटर में मिला के रखिए जिससे दोनों तरफ स्क्रीन गार्ड बराबर हिस्से में गया हुआ हो। जब भी आप जेंटली उसको छोड़ेंगे बीचों बीच में तो अपने आप कुछ ना कुछ एयर बबल्स निकल जाएंगे। इसके बाद में हम स्क्वीजी का यूज़ करेंगे और जो भी स्क्रीन गार्ड पर आपको नीचे एयर बबल्स दिख रहे होंगे वो आप धीरे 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 इससे रिमूव कीजिए। तो दोस्तों, अच्छी तरीके से स्क्वीजी का यूज़ कीजिए और सारे एयर बबल्स को निकाल दीजिए, जिसके बाद आप माइक्रोफाइबर क्लॉथ से भी स्क्रीन पे पूरे Screen Protector की हर जगह को दबा के देख सकते हैं कहीं पे एयर बबल हैं तो नहीं। अगर हैं तो आप माइक्रोफाइबर क्लॉथ से भी उन्हें पुश कर सकते हैं बाहर की तरफ। दोस्तों, उसके बाद उसके ऊपर वाली जो फिल्म बची है उसको भी आप पील ऑफ कर दें और आपको क्लियर ट्रांसपेरेंट आपका स्क्रीन गार्ड इंस्टॉल्ड मिलेगा। तो दोस्तों, ये काफ़ी क्लियर स्क्रीन गार्ड है और इसका Touch Response भी अच्छा है। ये मुझे नहीं लगता आपको ये इंस्टॉल करने के बाद किसी प्रकार की कोई समस्या आने वाली है। साथ ही Touch Response बहुत ही जेंटल और वैसा ही है जैसा पहले हुआ करता था। ना तो इसमें कोई लैग आ रहा है, ना ही कोई डिले हो रहा है। आप इसको इंस्टॉल करेंगे, काफ़ी क्लियरिटी है। स्कूटर की स्क्रीन भी बिल्कुल नई जैसी ही लग रही है और काफ़ी इसका साइज़ भी अच्छा है पहले के कंपैरिजन में। तो दोस्तों, काफ़ी क्लियर स्क्रीन गार्ड है, Touch Response अच्छा है। आप इसको चाहें तो ख़रीद सकते हैं फ्लिपकार्ट के लिंक से या फिर इनकी डायरेक्ट वेबसाइट से भी। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिलहाल हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर भी करते हैं। जय हिंद ईवी लवर्स।